So hi everyone, welcome to computer screen. Sample question paper जो इस बार सीबीएसई बोर्ड ने 2021 में रिलीज किया है इंग्लिश सब्जेक्ट का क्लास टेंथ के लिए, एग्जैक्टली ये वही सेम सैंपल पेपर है। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम इसी सैंपल पेपर का जो पार्ट ए है उसको आपके सामने सॉल्व करके दिखाऊंगा मैं। आपको पता है पेपर पैटर्न चेंज हो चुका है, तो पूरा पेपर हमारा केवल दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पार्ट ए में सभी आपको एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे, 40 मार्क्स का होगा, और पार्ट बी में सभी सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे और ये भी हमारा 40 मार्क्स कंटेन करेगा। Got it? चलो अब इसके अलावा यहां पर इन्होंने कुछ और इंस्ट्रक्शंस दिया है, देख लेते हैं कि हर सेक्शन हर क्वेश्चन के पहले इन्होंने पेपर में कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, इसको पढ़ो और इन्हें फॉलो करो। अब इसके अलावा अगर जिस क्वेश्चन में आपको वर्ड लिमिट दी है ना, तो वर्ड लिमिट का ध्यान रखो। वर्ड लिमिट से एक्स्ट्रा वर्ड्स लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि नंबर डिडक्ट होंगे, तो भाई फ्री में नंबर क्यों कटवा रहे हो, ठीक है। चलो स्टार्ट करेंगे हम पार्ट ए से। हर क्वेश्चंस को करने के पहले मैंने इसका एक अपना तरीका बताया है, ट्रिक बताया है कि कैसे यार आप इजीली इन क्वेश्चंस को देखते ही सॉल्व कर लोगे। देखो बोर्ड सैंपल पेपर क्यों रिलीज करती है, सबसे पहले ये जानो। कहीं ना कहीं बोर्ड ये जानती है कि सैंपल पेपर में जैसे क्वेश्चंस हैं मेन एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चंस देने हैं, ठीक है। तो आप यहां पर ट्रिक समझ लो और मेन एग्जाम में जाकर बस इसे करके आना। आप जिन्होंने अभी तक प्री बोर्ड नहीं दिया है ना, तो स्कूल वाले क्या करते हैं कि 80% चांसेस है जो सीबीएसई बोर्ड का लेटेस्ट सैंपल पेपर है उसी को उठा के आपके प्री बोर्ड में दे देंगे। अब यहां पर रट लो तरीके को, ट्रिक को समझ लो, कैसे भी क्वेश्चंस आए कर ले जाओगे। ग्रामर वमर नहीं पढ़ा कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई। देखो पार्ट ए में कितने क्वेश्चंस आएंगे पहले ये जानो। पार्ट ए में हमारा अनसीन पैसेज है, अनसीन पैसेज, अनसीन पैसेज हमारा टेन मार्क्स का आता है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस है टू, तो हो गया टोटल नंबर ऑफ ट्वेंटी मार्क्स का अनसीन पैसेज आपको आएगा। Got it? इसके अलावा लिटरेचर से एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस लिखने कुछ नहीं है, सब मल्टीपल चॉइस है। गॉट it? सब पार्ट ए में ही आते हैं और पार्ट ए में सभी क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस है, आपको सभी में ऑप्शंस को टिक करना है। गॉट it? कुछ लिखना उखना नहीं है। तो लिटरेचर से एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आएगा और ये आता है फाइव मार्क्स का, फाइव मार्क्स का आएगा, टू एक प्रोज से और एक पोएट्री से, तो टोटल मार्क्स इससे हो गए टेन मार्क्स हो गए। Got it? Now next हमारा ग्रामर से भी इससे क्वेश्चन पूछेंगे। ग्रामर से आपका पार्ट ए में ही ग्रामर पूछ लिया जाता है, पार्ट बी में ग्रामर का कोई लेना देना नहीं है। वहां पर पार्ट बी में आपको राइटिंग सेक्शन और लिटरेचर मिलेगा। ग्रामर, ग्रामर थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन एंड फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन। That means कि टोटल ग्रामर से भी हमें टेन मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। So let's start. सबसे पहला क्वेश्चन है रीडिंग से, अनसीन पैसेज से ही है।
क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, read the passage given below. आपको यहाँ पर नीचे इन्होंने पैसेज दिया है, पैसेज पढ़ना है और नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे, आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। देखो क्वेश्चन इनके पास हर तरीके के हैं, इन्होंने सेंट्रल आइडिया भी पूछा है पैसेज का, इन्होंने टाइटल भी पूछा है पैसेज का कि what is the most appropriate title for the passage. अब आपको टाइटल और सेंट्रल आइडिया वाले क्वेश्चंस करने के लिए ना पूरे पैसेज की अंडरस्टैंडिंग होनी बहुत जरूरी है। इसके लिए मैं ये नहीं कहूंगा कि आप हिंदी मीनिंग निकालो, आपको हर वर्ड की हिंदी मीनिंग आनी चाहिए। यहीं पर काम आता है हमारा first trick, learn to relate words. आपको क्या करना है, आपको एक वर्ड को किसी दूसरे वर्ड से रिलेट करके उसका मतलब समझ लेना है, क्योंकि लिखने तो आंसर हमें इंग्लिश में ही है ना, हिंदी मीनिंग हम क्या करेंगे जान के। चलो दो मिनट लगेगा, पूरे पैसेज को समझते हैं, कितना मजा आएगा देखो रिलेट करने में। चलो स्टार्ट करते हैं। The choices, the choices we make on daily basis, मतलब जो हम डेली डेली फैसला लेते हैं, जैसे सीट बेल्ट पहनना, भारी सामान को उठाना, वो या तो हमें सेफ रखते हैं या तो हमें मुसीबत में डाल सकते हैं, हार्मफुल सर्कमस्टेंसेस में डाल सकते हैं। कितना आसान से हमने रिलेट कर लिया। दूसरे पैसेज को भी रिलेट करेंगे, यू एंड आई, तुम्हें और मुझे आज एक डिसीजन लेना है कि हम अपनी जिंदगी को व्यवस्थित करेंगे, ऑर्डर में लेके आएंगे। ऐसा हम कैसे कर सकते हैं? अगर हम अपनी लाइफ में सेल्फ कंट्रोल रखते हैं, सेल्फ डिसिप्लिन रखते हैं, अपनी लाइफ में हम कुछ बाउंड्रीज डिसाइड कर देते हैं कि मेरी यही लिमिट है, मुझे इस लिमिट को क्रॉस नहीं करना है, तो इससे क्या होगा, इससे हम अपने लाइफ को कंट्रोल कर सकते हैं। क्योंकि एक ऐसी जिंदगी जिसमें डिसिप्लिन नहीं होती वो पूरी तरीके से लापरवाही से भरी हुई होती है। तो समझ गए दोनों पैसेज का मतलब, हमने कितने इजीली से एक वर्ड को दूसरे वर्ड से रिलेट करके मतलब कैसे निकाला। ऐसे ही चलो थर्ड पैसेज को सीखेंगे हम कि we can think it's kind of exciting to live life on the edge. देखो पहली ही लाइन से हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिलने वाला है, तो भाई पहली लाइन बहुत ध्यान से पढ़ो। इसने कहा है कि हम ऐसा सोचते हैं कि अगर हम जिंदगी को एज पर जिएंगे, अगर हम जिंदगी को रिस्क लेकर जिएंगे तो हम एक एक्साइटिंग लाइफ जी रहे हैं। जैसे देखो कोई इंसान है, वो पहाड़ पर चढ़ गया है, एकदम पहाड़ के किनारे पर खड़ा है, तो वो क्या कर रहा है, वो अपनी लाइफ को एक्साइटिंग बना रहा है, वो अपनी लाइफ में कुछ डिफरेंट कर रहा है, है कि नहीं है, जो बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, जो बाकी लोग यहीं पर हैं, इधर ही कहीं पर हैं, और ये बंदा किनारे पर आकर कुछ एक्साइटिंग कर रहा है, कुछ डिफरेंट कर रहा है। तो आज हम ऐसा सोचते हैं कि भाई रिस्क है तो इश्क है, ठीक है, और हम ऐसा पसंद भी करते हैं, हम कहते हैं वो हो, वो देखो मैं हूं, मैंने रिस्क लिया था, ठीक है। It's become a popular way, आजकल सभी लोग इसी तरीके से जीते हैं, सब अपनी लाइफ में रिस्क लेना चाहते हैं। लेकिन अगर आप देखो ना तो हाईवे के बीच में भी लाइन होती है, जैसे यहां पर यही समझाया गया है कि जो हाईवे है, हाईवे के बीच में लाइन होती है, इधर उधर भी लाइन होती है। अगर हम एक इस तरफ चले जाएंगे, अगर हम कार लेकर लाइन को क्रॉस करके इस तरफ चले जाएंगे तो हम डिच में चले जाएंगे, हम गड्ढे में गिर जाएंगे। और अगर हम मिडिल का लाइन क्रॉस कर कर इस तरफ आ गए तो हम मर जाएंगे, हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा, ठीक है। और इसी के लिए जो लाइंस है ना, ये जो लाइन है, ये जो लिमिट्स है ना, ये हमें सेफ रखती हैं। कभी-कभी तो हम ये रियलाइज ही नहीं कर पाते कि ये लाइन हमारी जिंदगी को कितना सुरक्षित रखती है, कभी-कभी तो ये हमें पता भी नहीं है। मतलब इनडायरेक्टली ऑथर ये हमें कहना चाहता है कि तुम्हें अपनी जिंदगी में एक लिमिट से जीना है, एक लिमिट से सब कुछ काम करना है, क्योंकि विदाउट लिमिट कोई भी चीज अच्छी नहीं होती है। चलो फोर्थ पैरा को भी हम ऐसे ही पढ़ेंगे, बड़े मजे से पढ़ेंगे यार। कहा गया है कि ऑथर अपने बारे में बता रहा है कि जो मेरी जिंदगी का पहला 20 साल था उसमें मैंने जम के काम किया, मैंने बहुत काम किया, मैंने अपनी लिमिट को इग्नोर कर दिया। देखो ध्यान रहे इस वर्ड को, ऑथर ने इग्नोर किया, मतलब ऑथर क्या है, किसी चीज को निग्लिजेंट कर रहा है, मतलब नजरअंदाज कर रहा है, निग्लिजेंट, याद रखना, इससे क्वेश्चन पूछा गया है, समझ गए। चलो ऑथर क्या कह रहा है, ऑथर कह रहा है कि पहले 20 साल तक मैंने अपनी लाइफ में लिमिट्स को इग्नोर किया और इसी के लिए मैं बहुत ज्यादा थक जाता था और मैं अपने आप को कहता था कि मुझे पता है। ये देखो ये सेंटेंस है जो ऑथर ने कहा है। ऑथर ने कहा है कि मुझे पता है कि मेरी कुछ लिमिट है, मेरी कुछ हद है, मेरी कुछ बाउंड्री है, और मुझे ये भी प-, पता है कि मैं उस लिमिट तक पहुंच चुका हूं, लेकिन मैं इस लिमिट को इग्नोर करना चाहता हूं और ये देखना चाहता हूं कि मैं अपना इस लिमिट को क्रॉस करके कितनी दूर जा सकता हूं, मैं रिस्क लेकर अपनी लाइफ में और कितना आगे जा सकता हूं, मैं ये देखना चाहता हूं। मतलब ऑथर क्या है, ऑथर पहली बात तो नजरअंदाज कर रहा है अपनी बाउंड्रीज को, दूसरी चीज ऑथर क्या है, रिस्क ले रहा है, समझ गए। तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बता रहा हूं। आई रैन टू डॉक्टर्स, और इसी के लिए जब मैं थका थका महसूस करता था तो मैं क्या करता था, मैं डॉक्टर्स के पास जाता था, मैं दवाइयां लेता था, विटामिन की गोलियां लेता था। डॉक्टर्स मुझसे कहते थे ये कुछ नहीं है, बस तुम बहुत ज्यादा चिंता करते हो और इसी के लिए तुम थक जाते हो। लेकिन ये सुनकर मुझे गुस्सा आता था। क्यों? क्योंकि मुझे लगता था स्ट्रेस का मतलब क्या है, अगर आप जो कर रहे हो उसे पसंद ना हो या आप अपनी जिंदगी को हैंडल नहीं कर पाते हैं, तब मैं मान सकता हूं कि मेरे अंदर चिंता है, स्ट्रेस है। लेकिन I love what I do, मैं जो करता हूं उसे तुम, उसे करना मुझे बड़ा पसंद है, इसलिए इसे मैं स्ट्रेस नहीं कह सकता। मैं हमेशा अपने आप को कहीं ना कहीं ट्रैवल करवाता रहता था, मैं कहीं ना कहीं घूमता रहता था, मैं लोगों से बातचीत करता था, काम करता था और ऐसे ही बहुत सारे काम, बहुत ही फालतू काम करता था। साधारण सिंपल तौर पे तुम कह सकते हो कि मैं अपने आप को थका देता था, एग्जॉस्ट कर देता था। फाइनली आखिरकार ऑथर को समझ आया, I understood I was living an unsustainable life. Author को यह समझ में आया कि मैं अब तक जो भी जिंदगी जी रहा था, मैं बहुत ज्यादा काम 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 के पीछे थोड़ा भी आराम नहीं कर रहा था। तो मैंने आखिरकार यह समझ लिया कि ऐसा जीना ना अनसस्टेनेबल लाइफ है, मतलब ऐसे कोई जी नहीं सकता है।
ऐसी जिंदगी जी के कोई सस्टेन नहीं कर सकता, और इस जिंदगी में मुझे कुछ बदलाव लाना है, ऐसा मुझे लगा। मुझे अपना नजरिया चेंज करना पड़ेगा, मुझे अपना लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ेगा, मुझे अपनी लाइफ को एंजॉय करना है, ठीक है। आखिरकार लास्ट पैसेज में इस तीन प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे जो इस पैसेज में पूछे गए हैं। देखो ध्यान से पढ़ना, इन्होंने कहा है कि तुम्हें और मुझे बाकियों के जैसे बनने की जरूरत नहीं है और ना बाकियों की तरह इतना ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। हम वैसे ही रहना है हमें जैसे हम हैं। We needs exactly the way we are. हम जैसे हैं हमें वैसे ही रहना है। इस बात का हमें पछतावा नहीं करना है क्योंकि हम सब एक जैसे नहीं होते हैं। हमें अपना कंफर्ट जोन ढूंढना पड़ेगा। हमें जो चीज करने में मजा आता है हमें वही करना है, instead of what, instead of making ourselves sick with an overload of stress and pressure. मतलब बहुत ज्यादा स्ट्रेस और प्रेशर लेने के बजाय आप अपनी जिंदगी को एंजॉय करिए, अपनी लाइफ में कंफर्ट जोन को ढूंढिए। समझ में आया? पैसा समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे क्वेश्चंस को। अब क्वेश्चन करने में बड़ा मजा आने वाला है। चलो, on the basis of your understanding, passage में आपने जो कुछ भी समझा इसके बेस पर पैसेज में 12 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आपको करने हैं एनी 10, ठीक है। मेन एग्जाम में भी आपको 12 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, करने केवल 10 होंगे और 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन होगा। चलो क्वेश्चन पढ़ो, फिर मैं उस क्वेश्चन को करने के पहले ट्रिक भी बताऊंगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? कह रहा है कि the reason why living on the edge has become popular. देखो मैंने बताया था ना एज वर्ड का यूज जहां पर हुआ था ऊपर पैसेज में, मैंने बताया था कि अगर कोई इंसान पहाड़ पर खड़ा है, पहाड़ के किनारे पर खड़ा है, तो वो अपनी लाइफ को क्या एक्साइटिंग बना रहा है। एक्साइटिंग का मतलब डिफरेंट बना रहा है, है कि नहीं? डिफरेंट बना रहा है। देखो यहां पर अब ऑप्शंस देखेंगे हम, इसका क्या है ऑप्शन। पहला ऑप्शन है कि आजकल लोग रिस्क क्यों लेना चाहते हैं, क्वेश्चन यही पूछ रहा है। तो चलो ऑप्शन क्या कहता है, ऑप्शन कहता है कि आजकल लोग रिस्क इसलिए लेना चाहते हैं क्योंकि लोग डिफरेंट करना चाहते हैं। बिल्कुल सही, लोग एक्साइटिंग करना चाहते हैं, लोग कुछ अलग करना चाहते हैं, इसलिए लोग एज पर जीते हैं, रिस्क लेकर जीते हैं, ठीक है। तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, लेकिन इन ऑप्शंस को भी देख लेते हैं कि ये गलत क्यों है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन कहता है कि पॉपुलेशन बीइंग मच यंगर, आज की जो दुनिया की पॉपुलेशन है वो बहुत छोटी है, इसलिए लोग रिस्क लेते हैं। लोगों को पता नहीं है इसलिए लोग रिस्क ले लेते हैं, नहीं, लोग जानबूझ के रिस्क लेते हैं, तो ये ऑप्शन तो गलत है, ठीक है। तीसरा, exhausting effort to make changes, मतलब आजकल लोग बहुत ज्यादा मेहनत करना चाहते हैं अपनी स्थिति को सुधारने के लिए, अपनी कंडीशन को सुधारने के लिए वो बहुत ज्यादा एफर्ट लगाते हैं, क्या इसलिए वो रिस्क लेते हैं? नहीं, ऐसा भी नहीं है। तो भाई हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट आता है कि लोग आजकल डिफरेंट करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने क्या किया है, एज पर जीना शुरू कर दिया है, रिस्क लेकर जीना शुरू कर दिया है। Question number 2, choose the option that best captures the central idea of the passage. आपको करना क्या है, जो अभी जस्ट हमने पैसेज पढ़ा था, इस पैसेज का आपको सेंट्रल आइडिया बताना है। भाई मैं आपको बता दूं यार, सेंट्रल आइडिया जिस भी क्वेश्चन में पूछना है, एक बड़ा ही आसान सा ट्रिक है। आपको इस क्वेश्चन में करना क्या है, चार सेंट्रल आइडियाज दिए गए हैं, आपको कौन सा सेंट्रल आइडिया इस पैसेज का है वही चूज करना है। ठीक है, जिस भी क्वेश्चन में सेंट्रल आइडिया पूछे, याद रहे सेंट्रल आइडिया हमेशा लास्ट पैराग्राफ में मिलता है। कहां मिलता है? लास्ट पैराग्राफ ऑफ पैसेज। चलो इस पैसेज का भी हम लास्ट पैरा में ढूंढेंगे। चलो देखते हैं इस पैसेज का लास्ट पैराग्राफ कहां पर है, ये यहां पर है। पढ़ो इसे ध्यान से। यू एंड आई, आज तुम्हें हमें दूसरों की तरह बनने की जरूरत नहीं है। Each of us needs to be exactly the way we are. हम जैसे हैं हमें वैसे ही रहना है और इस बात का हमें पछतावा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम सब एक जैसे नहीं हो सकते हैं। We need to find a comfort zone. आज हमें अपना कंफर्ट जोन, हमें जो चीज करने में मजा आए, जितना चीज करने में मजा आए केवल उतना ही करना चाहिए। हमें अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। Instead of what? Instead of making ourselves sick. अपने आप को बहुत ज्यादा स्ट्रेस देकर, बहुत ज्यादा प्रेशर देकर बीमार ना करने के बजाय हमें अपनी लाइफ को आज एंजॉय करना है। ठीक है, याद रखना। अब चलो ऑप्शन को पढ़ते हैं, क्या है option? It's all about quality of life. क्या क्वालिटी ऑफ लाइफ के बारे में बात हो रही है क्या भाई, कि कोई अमीर है कोई गरीब है, किसकी कैसी लाइफ की क्वालिटी है, इसके बारे में बात हो रही है क्या पैसेज में? नहीं, डिसिप्लिन के बारे में बात हो रही है, तो पहला ऑप्शन तो नहीं होगा। ठीक है, चलो दूसरा option, to go beyond is as wrong as to fall short. मतलब किसी चीज के आगे जाना उतना ही गलत है जितना किसी चीज के पीछे रह जाना। नहीं भाई, आगे पीछे की बात नहीं हो रही, कंपटीशन की तो बात ही नहीं हो रही है, बात हो रही है अपनी लाइफ में हमें डिसिप्लिन ले आना चाहिए, एक लिमिट सेट करना चाहिए कि हमें इस लिमिट को क्रॉस नहीं करना है। गॉट इट? तो सेकंड ऑप्शन भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन क्या है, हमारी जिंदगी एक बाईसाइकिल की तरह है, अगर हमें बैलेंस बनाकर रखना है तो चलते रहना चाहिए। नहीं यार, बाईसाइकिल की तो बात ही नहीं हुई है ना। चलो अब हमारा फोर्थ वन ही करेक्ट होगा। क्यों करेक्ट है, चलो देखते हैं। Balance is not something you find, मतलब हमें अपनी लाइफ में ऐसे ही खुशियां नहीं मिल जाएंगी, ऐसे ही कंफर्ट जोन नहीं मिल जाएगा, हमें इसे क्रिएट करना पड़ेगा। देखो यही तो लिखा है ना इस लास्ट पैराग्राफ में, देखो पढ़ते हैं यहां पर क्या लिखा है। यहां पर लिखा है कि we need to find a comfort zone, हमें हमें ढूंढना पड़ेगा अपना कंफर्ट जोन। तो लास्ट ऑप्शन वाला हमारा सही है, balance is not something you find, it's something you create. Balance अपनी जिंदगी में तुम मिलेगा नहीं तुम्हें, तुम्हें क्रिएट करना पड़ेगा। रिटन बाय जाना किंग्सफोर्ड। तो कौन सा हमारा ऑप्शन सही है इसमें? Option number four is correct. Got it. चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है हमारा, आगे कह रहा है थर्ड कि which of the characteristics are apt about the writer in the following context. अब देखो राइटर ने एक सेंटेंस बोला है, राइटर ने कहा है कि I know, मैं जानता हूं कि मेरी कुछ लिमिट्स है, मैं उस लिमिट तक पहुंच भी गया हूं, लेकिन मैं उस लिमिट को इग्नोर करके।
ये देखना चाहता हूं कि मैं अपनी हद पार के करके कितनी दूर जा सकता हूं, मैं रिस्क लेके कितनी दूर जा सकता हूं। अब देखो, अब इस सेंटेंस से ऑथर के बारे में क्या पता चल रहा है, ऑथर के कैरेक्टर के बारे में क्या पता चल रहा है। यहां पर छह ऑप्शंस दिए हैं। देखो, हमने देखा यहां पर कि ऑथर अपनी लिमिट्स को इग्नोर कर रहा है और ऑथर ये देखना चाहता है कि वो रिस्क लेकर अपनी लाइफ में और कितनी दूर जा सकता है। तो क्या राइटर किसी चीज को निग्लिजेंट कर रहा है, नजरअंदाज कर रहा है? बिल्कुल सही। किस चीज को नजरअंदाज कर रहा है? अपनी लिमिट्स को। तो भाई ऑप्शन वन तो हमारा करेक्ट होगा ही होगा। अब जिनके पास कॉमन सेंस है ना, वो क्या करेंगे, वो देखेंगे कि हमारे पास चार ऑप्शन है और इन चार ऑप्शंस में से केवल सी वाला ऐसा ऑप्शन है जिसमें फर्स्ट आया है। फर्स्ट सही है तो फोर्थ भी सही होगा, तो हमारा C is the correct option. Common sense की जरूरत थी बस थोड़ी सी। चलो फोर्थ क्वेश्चन क्या है हमारा? फोर्थ क्वेश्चन कहता है कि आपका इस पैसेज का टाइटल क्या है, क्या टाइटल दे सकते हैं हम इस पैसेज का। आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। मच टू सून, क्या हमें आज सब कुछ बहुत जल्दी मिल गया है, ये पैसेज कहना चाहता है? क्या ये टाइटल है? नहीं, पहला तो बिल्कुल नहीं हो सकता। दूसरा, एनफ इज एनफ, अब बस बहुत हो गया, क्या ये पैसेज का टाइटल हो सकता है? ना, ये भी नहीं हो सकता। तीसरा क्या है? How much is too much, हम कितना करें कि वो बहुत ज्यादा हो जाए। बस यही है हमारा इस पैसेज का टाइटल। हमें कैसे पता चला? देखो, अब देखो टाइटल पता करने का एक जबरदस्त ट्रिक क्या है। ट्रिक ये है कि टाइटल हमेशा aim of the passage, passage हमें क्या सिखाना चाह रहा है, पैसेज हमें क्या बताना चाह रहा है, उसी के एम को हम टाइटल कहते हैं। जैसे देखो, इस पर्टिकुलर पैसेज में हमें पता चला कि हमें उतना ही काम करना चाहिए जितने से हम अपनी लाइफ को क्या कर सके, एंजॉय कर सके। ठीक है, थर्ड ऑप्शन को पढ़ो, how much is too much, हम कितना करें कि उतना काफी हो जिससे हम अपनी लाइफ एंजॉय कर सके। है कि नहीं तीसरा वाला ऑप्शन? बिल्कुल सही। फोर्थ वन क्या है? फोर्थ वन कहता है कि हैव एनफ टू डू, मतलब हमें बहुत कुछ है करने को। क्या ये कह रहा है पैसेज हमारा? क्या ये टाइटल हो सकता है? बिल्कुल नहीं। तो हमारा थर्ड ऑप्शन इज द बिल्कुल correct option. Got it? Okay, now we will move to question number five. The phrase potentially harmful circumstances का मतलब क्या है? इस फ्रेज में कौन से परिस्थितियों के बारे में बात हो रही है, कौन से सर्कमस्टेंसेस के बारे में बात हो रही है? सबसे पहले देखो ये फ्रेज का यूज कहां पर हुआ है। हमने सबसे फर्स्ट लाइन में, सबसे पहली लाइन में पढ़ा था कि जो चॉइसेस हम डेली बेस पर लेते हैं वो या तो हमें सेफ रखती हैं या तो ऐसी पॉसिबिलिटी है कि वो हमें मुसीबत में भी डाल सकती हैं। जैसे देखो, अगर हम सीट बेल्ट नहीं पहनते हैं तो जरूरी थोड़ी है कि हमारा रोज रोज एक्सीडेंट हो जाए।
ऐसी पॉसिबिलिटी है, ये पॉसिबल है कि अगर हम सीट बेल्ट नहीं पहनेंगे तो हमारा क्या हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। तो पोटेंशियल का मतलब क्या हुआ? पोटेंशियल का मतलब है कि किसी चीज का चांस है होने का। Got it. Question number fifth क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है कि अब बताओ पोटेंशियली हार्मफुल सर्कमस्टांसेस का मतलब क्या है? ऐसी पॉसिबिलिटी है कि हम मुसीबत में पड़ सकते हैं। चलो ऑप्शन देखते हैं। सर्टेनली बी डेंजरस, क्या हम निश्चित ही 100% मुसीबत में पड़ेंगे? नहीं, ए ऑप्शन नहीं होगा। बी, बी फेयरली डेंजरस, क्या मुसीबत में पड़ना ही चाहिए, ये फेयर है? नहीं, ऐसा भी नहीं कहा गया है। यहां पर कहा क्या गया है? कहा गया है कि भाई ऐसी पॉसिबिलिटी है कि हम मुसीबत में पड़ सकते हैं, इसलिए हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। सेल्डम का मतलब होता है कभी-कभी हम मुसीबत में पड़ सकते हैं, तो ये वाला भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल का मतलब क्या होता है? ऐसा चांसेस है, ऐसी पॉसिबिलिटी है कि हम मुसीबत में पड़ सकते हैं ना। और क्वेश्चन नंबर सिक्स इज, ये जो अनसस्टेनेबल वर्ड है ना, आपको करना क्या है, इन चारों सेंटेंसेस के फिलअप में भर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको चेक करना है कि कौन से सेंटेंस के साथ ये अनसस्टेनेबल वर्ड ज्यादा अच्छा लग रहा है, ज्यादा बेस्ट फिट हो रहा है, और उसी को आपको चूज कर लेना है, वही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। सबसे पहले देखो, मैं आपको एक ट्रिक बता दूं यार कि जहां पर भी अनसस्टेनेबल वर्ड का यूज हो ना, याद रखना कि ये जो वर्ड है ये हमेशा किसी सिस्टम के लिए यूज होता है। किस चीज के लिए? किसी सिस्टम के लिए, या तो किसी रूल के लिए, या तो किसी कंडीशन के लिए ही यूज होगा। जैसे देखो ऑप्शंस पढ़ते हैं, इन द लॉन्गर रन, यहां पर कहा क्या जा रहा है? कहा जा रहा है कि लंबे समय के लिए अनसस्टेनेबल ऑफिशियल्स, यहां पर जो अनसस्टेनेबल वर्ड है ये ऑफिसर्स के लिए यूज हुआ है, तो भाई अनसस्टेनेबल ऑफिसर्स के लिए तो यूज होता नहीं है, तो पहला तो बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा, emergency procedures were unsustainable by the officials. अब देखो यहां पर प्रोसीजर्स के बारे में बात हो रही है कि जो प्रोसीजर्स है वो अनसस्टेनेबल है, मतलब उसके साथ जीना, जीने लायक नहीं है, उसके साथ कोई भी जी नहीं सकता है। तो भाई जो प्रोसीजर है, कोई प्रोसेस, प्रोसेस कोई सिस्टम तो होता नहीं है, प्रोसेस कोई रूल भी नहीं होता, ना ही कोई कंडीशन होता है, तो बी वाला भी हमारा नहीं होगा। तीसरा क्या है, ऑफिशियल्स ने रिपोर्ट किया है, क्या रिपोर्ट किया है? Unsustainable set of events. अब देखो यहां पर अनसस्टेनेबल वर्ड इवेंट्स के लिए यूज हुआ है, तो भाई सिस्टम, रूल और कंडीशन तो है नहीं इवेंट, तो सी वाला भी नहीं होगा। यहां देखो, यहां अगर हम अनसस्टेनेबल को फिलअप करेंगे ना, अनसस्टेनेबल को अगर हम यहां फोर्थ वाले में फिलअप करेंगे तो ये बेस्ट फिट बैठेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर इमरजेंसी सिस्टम जो है ना वो अनसस्टेनेबल है। बिल्कुल सही, अनसस्टेनेबल वर्ड का यूज किसी सिस्टम, किसी रूल और किसी कंडीशन के लिए यूज होता है। गॉट इट? समझ में आया कि नहीं आया? चलो हम चलते हैं अपने सेवेंथ क्वेश्चन में। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि ऑथर हमें इस पैसेज से क्या कहना चाहता है, क्या ऑथर हमें अवेयर करना चाहता है, क्या ऑथर हमें किसी, किसी चीज के प्रति अवेयर कर रहा है? नहीं। क्या ऑथर हमसे क्वेश्चन कर रहा है इस पैसेज में? ऐसा भी नहीं है। क्या ऑथर हमसे मदद मांग रहा है इस पैसेज में? नहीं, ऐसा भी नहीं है। क्या ऑथर हमें एडवाइस दे रहा है? बिल्कुल सही। ऑथर ने क्या कहा, ये देखो इन सेंटेंसेस को हम पढ़ते हैं। ऑथर ने क्या कहा है? ऑथर ने कहा है कि हम सबको एक जैसे रहना है और इस बात का हमें पछतावा नहीं करना है, हमें दूसरों जैसा नहीं रहना, हमें अपने कंफर्ट जोन में रहना है, हमें स्ट्रेस प्रेशर नहीं लेना। तो ये सब हमें एडवाइस दे रहा है ना ऑथर, हमें कह रहा है कि भाई ये मेरी सलाह है, तुम्हें लेना है तो लो। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा सेवेंथ का? ऑफर एडवाइस टू। इस पूरे पैसेज से ऑथर हमें एडवाइस देना चाहता है। समझ में आया कि नहीं आया? Now our eighth question is what? Eighth question कह रहा है कि जो ऑथर है ना वो इस पैसेज में कुछ कोलोक्वियल वर्ड्स का यूज किया है। कोलोक्वियल वर्ड्स क्या होता है? देखो हम हिंदी में कहते हैं आम बोलचाल की भाषा, आम बोलचाल की भाषा। जैसे देखो अगर, अ, हम इंग्लिश भी बोल रहे हैं ना तो हम बीच-बीच में ई वर्ड का यूज करते हैं, वो हो वर्ड का यूज करते हैं। तो ये वर्ड्स क्या है? ये वर्ड कोलोक्वियल वर्ड्स हैं। अब आपको क्या करना है, आपको इन चार ऑप्शंस में से वो ऑप्शन चूज करना है जो कोलोक्वियल वर्ड नहीं है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा वर्ड कोलोक्वियल है, कौन सा वर्ड कोलोक्वियल नहीं है? तो भाई इसका ट्रिक तो नहीं होता कोई, आपको सारे कोलोक्वियल वर्ड्स याद करने पड़ेंगे। लेकिन मैंने एक ट्रिक बनाया है। क्या ट्रिक बनाया है कि जितने भी कोलोक्वियल वर्ड्स होते हैं, जितने भी कोलोक्वियल वर्ड्स होते हैं उनकी जगह हम किसी दूसरे वर्ड को लिख सकते हैं। लेकिन एक ऐसा वर्ड जो कोलोक्वियल नहीं होता, जो नॉट कोलोक्वियल होता है, उसकी जगह हम कोई दूसरा वर्ड नहीं लिख सकते हैं। जैसे देखो यहां पर हुक्ड वर्ड जो है, हुक्ड का मतलब होता है किसी चीज से चिपक के रहना, स्टिक रहना, अटक जाना किसी चीज पर, ठीक है। तो हुक्ड भी हमारा कोलोक्वियल वर्ड है। गाय, हम बोलते हैं ना, ओ guys where are you going, ठीक है। तो गाय, गाय की जगह हम बॉय लिख सकते हैं कि नहीं? यही तो इसका परफेक्ट इंग्लिश है। स्टफ, स्टफ का मतलब होता है चीजें, स्टफ की जगह हम थिंग्स लिख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ये तीनों तो कोलोक्वियल वर्ड्स हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जगह हम किसी दूसरे वर्ड को लिख सकते हैं। भाई स्ट्रेस, स्ट्रेस मतलब होता है चिंता। क्या चिंता का कोई दूसरा वर्ड है? बिल्कुल नहीं है। स्ट्रेस ही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। स्ट्रेस जो वर्ड है ये नॉट कोलोक्वियल है, ये कोलोक्वियल वर्ड नहीं है। समझ में आया भाई कोलोक्वियल वर्ड्स क्या होते हैं? कोलोक्वियल वर्ड्स सिंपल भाषा में ऐसे कह सकते हो, जो हम आम बोलचाल भाषा में कन्वर्सेशन करते हैं ना, तो बीच-बीच में कुछ वर्ड्स निकल जाते हैं। जैसे हम कभी-कभी कह देते हैं हे गाइस कम हियर ना, तो ये गाय वर्ड क्या है? कोलोक्वियल वर्ड है। चलो नाइन्थ, नाइन्थ है, नाइन्थ क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई what does the author mean जब उसने कहा to get our lives in order. Author ने पैसेज में एक लाइन कही है, क्या लाइन कही है चलो देखते हैं। यहां पर है ना, ऑथर ने कहा था ना कि आज तुम्हें हमें फैसला लेना है कि हम अपनी लाइफ को ऑर्डर में ले आएंगे। ऑर्डर में ले आएंगे मतलब अपनी लाइफ को हम व्यवस्थित करेंगे। हिंदी थोड़ा मेरी पुअर है तो ध्यान देना, ठीक है। आ, याद रखना कि लाइफ्स इन ऑर्डर मतलब अपनी जिंदगी को एक व्यवस्थित वे में, एक मैनर में रखने की बात हो रही है। समझ में आया? अब चलो, अब हम ऑप्शंस को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 के चारों ऑप्शंस को देखेंगे, सॉरी 9 के। पहला ऑप्शन है, क्या ऑर्डर का मतलब ये होता है कि हम अपनी लाइफ को फिर से शुरू कर दें? बिल्कुल नहीं। ऑर्डर का मतलब क्या होता है? एक अरेंज्ड वे में रखना, एक व्यवस्थित मैनर में रखना। Got it? Organise our lives, क्या हम अपनी जिंदगी को ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं? मतलब ऑर्गेनाइज का मतलब भी होता है मैनर में रखना या किसी चीज को व्यवस्थित रखना। तो बिल्कुल सही, बी वाला ही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। तीसरा देखते हैं क्यों ये गलत है। क्या हमारे लाइफ्स को रीबिल्ड करने के बारे में बात हो रही है? बिल्कुल नहीं, अरेंज करने के बारे में बात हो रही है। क्या हमारी लाइफ्स को कंट्रोल करने के बारे में बात हो रही है? बिल्कुल नहीं, ऑर्गेनाइज और अरेंज, व्यवस्थित करने के बारे में बात हो रही है। इसलिए कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा? Option number C, sorry B is the correct option. Now, now and now last question of this passage, question number 10। Question number 10 क्या कह रहा है? कह रहा है भाई कि चूज द, क्या करना है आपको? चूज द ऑप्शन, ऐसे ऑप्शन चूज करना है जो आउटलुक के सही मतलब को दिखा रहा है, as used in the passage. आपको क्या करना है? आउटलुक, आउटलुक का मतलब क्या होता है? नजरिया। एक इंसान अपनी लाइफ को किस एटीट्यूड, किस नजरिए से देखता है, उसको हम आउटलुक कहते हैं। पहला ऑप्शन क्या है? A person's evaluation of life, जो जिंदगी का गुणा भाग, एक इंसान जो अपनी लाइफ में इवैल्यूएशन करता है, जोड़ घटाना करता है, क्या उसको हम आउटलुक कहते हैं? बिल्कुल नहीं। एक इंसान जो अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करता है, जो अनुभव करता है, क्या उसे हम आउटलुक कहते हैं? बिल्कुल नहीं, हम इसे भी आउटलुक नहीं कहते। तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं, a person's point of view. बिल्कुल, एक इंसान अपनी जिंदगी को किस तरीके से देखता है, उसका आउटलुक क्या है, इसी को हम पॉइंट ऑफ व्यू कहते हैं। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन तो होगा ही। देख लो कौन से कौन से ऑप्शन में थर्ड है, बी में भी थर्ड है और सी में भी थर्ड है। अब देखो, देखो सेकंड तो सही है नहीं हमारा, तो भाई फिफ्थ बिल्कुल सही होगा, क्योंकि हमने देखा सेकंड में क्या था, सेकंड में भाई कुछ नहीं था। सेकंड में कहा था उसने कि a person's experience in life, एक इंसान अपनी लाइफ में जो कुछ एक्सपीरियंस करता है, क्या उसे हम इंसान का नजरिया या आउटलुक कहते हैं? बिल्कुल नहीं। चलो देखते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन अब करेक्ट होगा। 3 के साथ फिफ्थ वाला। फिफ्थ क्या है? एक इंसान का क्या एटीट्यूड है जिंदगी की तरफ, या इंसान अपनी जिंदगी को कैसे देखता है, इन्हीं दोनों चीजों को हम क्या कहते हैं? हम आउटलुक कहते हैं। समझ में आया? तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा?
Three and fifth option is correct, C वाला। Got it? Okay, so all the 10 questions are completed here. Passage number 1 में हमें 10 क्वेश्चंस करने थे जो हमने कर लिए हैं। 11 12 अगर आपको इनके आंसर्स कॉन्फिडेंटली आते हो तभी टिक करना, नहीं तो छोड़ देना, नंबर नहीं कटने वाले हैं क्योंकि ये ऑप्शनल है। Got it? Now now and now read the passage given below. यहां पर सेकंड पैसेज स्टार्ट होता है। अब देखो ये जो सेकंड पैसेज है ना यार, हमारे इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में वो एनालिटिकल पैसेज है। कैसा पैसेज है? एनालिटिकल पैसेज है। ये क्या होता है भैया? इस पैसेज में हमें अपनी आंखें फाड़ फाड़ के ना एनालाइज करना है। क्या करना है? एनालाइज करना है। जैसे देखो 2017 में क्या हुआ था ये आपको एनालाइज करना है। 57% क्यों लिखा गया है ये भी पढ़ो यहां पर। 2030 में क्या होगा ये भी आपको एनालाइज करना है और इसी बेस पर आपसे क्वेश्चंस पूछेंगे। अब देखो एनालिटिकल पैराग्राफ को करने का ना सबसे जबरदस्त तरीका क्या होता है, ट्रिक नंबर 1 is that आपको सबसे पहले क्वेश्चंस पढ़ने हैं और इसके बाद इन क्वेश्चंस के आंसर आपको पैसेज में ढूंढने हैं। पहले पैसेज नहीं पढ़ना, ध्यान रहे, पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है। Got it? जैसे क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है कि ये जो लाइन यूज हुई है पैराग्राफ में, कौन सी लाइन? एक लाइन यूज हुई है इस पैसेज में कि रिकॉग्नाइज्ड एज द बेंचमार्क। इसमें जो वर्ड बेंचमार्क है इसका इन चारों में से कौन सा मतलब नहीं है, डज नॉट रिफर। समझ गए? मतलब यहां पर कहा गया है कि ये जो चार ऑप्शंस हैं इसमें से तीन ऑप्शंस बेंचमार्क से सिमिलर मीनिंग रखते हैं और एक ऑप्शन जो बेंचमार्क से सिमिलर मीनिंग नहीं रखता है वही ऑप्शन आपको चूज करना है। Got it? अब जब आपके सामने ऐसे क्वेश्चंस आ जाएं जिसमें आपको पैसेज में यूज हुए वर्ड्स या फ्रेजेस की मीनिंग बतानी हो तो आप क्या करो, सबसे पहले पैसेज में देखो वो वर्ड कहां यूज हुआ है। जैसे देखो बेंचमार्क वर्ड यूज यहां पर हुआ है, अब इसकी मतलब निकालने की कोशिश करो एक वर्ड से दूसरे वर्ड को रिलेट करके। जैसे देखो आज क्या है, टुडे सस्टेनेबिलिटी जो इन्वायरमेंटल है, सोशल है, इकोनॉमिक है, वो इंक्रीजिंगली रिकॉग्नाइज्ड, मतलब आजकल लोग ज्यादातर पहचानते हैं, किस बेसिस पर पहचानते हैं, benchmark for all tourism business. मतलब कुछ ऐसा है कि सभी बिजनेसेस के लिए कोई चीज है, कोई बेंचमार्क है। बेंचमार्क का मतलब आप समझ में आया, कोई स्टैंडर्ड पॉइंट या कोई क्राइटेरिया हो गया किसी चीज का, ठीक है, या किसी चीज का अगर कोई बेसिस है तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम बेंचमार्क कहते हैं। बेंचमार्क की बहुत ही साधारण और सिंपल सी हिंदी मीनिंग होती है आधार, किसी चीज का आधार। तो चलो बेंचमार्क का मतलब क्या है इन चारों ऑप्शंस में से। सबसे पहला बेसिस है भाई, क्राइटेरिया ये भी है बेंचमार्क का मतलब, स्टैंडर्ड ये भी बेंचमार्क का मतलब है, लेकिन the ability to launch something new, जब इसे पढ़ोगे ना आपको लगेगा बेंचमार्क का मतलब केवल यही सी वाला ऑप्शन नहीं है, इसलिए C is the correct option. Got it. अब हम चलेंगे अपने सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? कह रहा है कि द वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन जो यूएन है ना, उसने कुछ ऑब्जर्व किया है और उस ऑब्जर्व करके उसने कुछ शेयर किया है। पहले देखो क्या ऑब्जर्व किया है यूएन ने। जैसे देखो यहां पर पढ़ेंगे कि हम यूएन ने कहां क्या ऑब्जर्व किया। जैसे देखो यूएन यहां यूज हुआ है, एक यूएन यहां यूज हुआ है, यहां पर टेल बताया जा रहा है और यहां पर नोट किया गया है, ऑब्जर्व किया गया है, तो आंसर हमें यही मिलने वाला है। ठीक है, तो क्या ऑब्जर्व किया है इसने? यूएन ने ऑब्जर्व किया है कि जो 57% टूरिस्ट होंगे वो उसी देश में आएंगे जिस देश की इकोनॉमी, जिस देश का जो अर्थव्यवस्था है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। और कब तक आएंगे? 2030, मतलब 2030 तक जितने भी 57% टूरिस्ट होंगे वो उसी देश में आएंगे जिस देश की इकोनॉमी, जिस देश की अर्थव्यवस्था धीरे-धीरे बढ़ रही हो। ठीक है, तो समझ में आया यूएन ने क्या बताया? यूएन ने यह बताया कि अगले 10 सालों में जो 57% टूरिस्ट है वो केवल उसी देश में जाएंगे जिसकी अर्थव्यवस्था बढ़ रही है, जिसकी अर्थव्यवस्था इमर्ज कर रही है। ठीक है, अब चलो हम ऑप्शंस को देखेंगे। हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है? सेकंड क्वेश्चन का जो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, हमें केवल यही बताना है कि यूएन ने क्या शेयर किया था। क्या यूएन ने यह शेयर किया था कि 57% प्रॉफिट होगा? नहीं, 57% टूरिस्ट आएंगे, ये बात हुई थी ना। ठीक है, दूसरा देखते हैं, ऐसे देश जिनकी इकोनॉमी धीरे-धीरे बढ़ रही है उसमें सबसे ज्यादा टूरिस्ट आएंगे अगले 10 सालों में, नेक्स्ट डिकेड, डिकेड मतलब 10 साल। ठीक है, तो ये तो एकदम करेक्ट है, यही तो ऑब्जर्व किया था ना यूएन ने। यूएन ने क्या बताया था? यूएन ने बताया था कि अगले 10 सालों में, मतलब अभी कितना चल रहा है, अभी भाई चल रहा है 2020, 2030 तक जो ज्यादातर टूरिस्ट होंगे वो ऐसे देश में आएंगे जिसकी इकोनॉमी इमर्ज कर रही है, जिसकी इकोनॉमी धीरे-धीरे बढ़ रही है। तो सेकंड का हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? बी वाला। ठीक है, ऐसा देश जिसकी इकोनॉमी बढ़ रही है उसमें सबसे ज्यादा टूरिस्ट आएंगे अगले 10 सालों में। अब देख लेना बाकी ऑप्शंस गलत क्यों हैं, वो आप खुद ही चेक कर लेना। ठीक है, now our question number third. Question number third क्या कहता है? कहता है कि one of the elements that is important to eco tourist on trip. जो इको टूरिस्ट होते हैं उनके लिए अगर वो कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तो उनके लिए इन चारों में से सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है? क्या उन्हें फ्लैट्स चाहिए, क्या उन्हें कार और बसेस चाहिए, क्या उन्हें कल्चरल एक्सचेंज मतलब उन्हें किसी दूसरी रहन सहन में रहना पसंद है, क्या उन्हें वाइल्ड और अनटच्ड सराउंडिंग में रहना पसंद है? तो चलो ऑप्शन देखते हैं कि इको टूरिस्ट को पसंद क्या है। इको टूरिस्ट वर्ड का यूज कहां हुआ सबसे पहले ये देखो, यहां पर मैं आपको बता देता हूं, ये टूरिस्ट के अलग-अलग टर्म्स हैं। इको टूरिज्म किसे कहते हैं, इथिकल टूरिज्म किसे कहते हैं, जियो, ये सब पढ़ना पड़ेगा आपको। मैं एक शॉर्ट तरीका बताता हूं। इको टूरिज्म उसे कहते हैं जो नेचुरल एरियाज में विजिट करता हो, जो नेचुरल वाइल्ड लाइफ।
में विजिट करना पसंद करता हो, जो जंगलों में जाना, पहाड़ों पर जाना पसंद करता हो। इथिकल टूरिज्म उसे कहते हैं जो जानवरों और इंसानों के वेलफेयर की बात करे। याद रखना, इथिकल, इथिकल का मतलब क्या होता है? वेलफेयर, जो जानवरों के और इंसानों के वेलफेयर के बारे में बात करें उन्हें हम इथिकल टूरिज्म कहते हैं। जियो टूरिज्म किसे कहते हैं? जो किसी प्लेस के बारे में बात करें, उस प्लेस के एनवायरनमेंट के बारे में बात करें, उस प्लेस के हेरिटेज, हेरिटेज का मतलब होता है आप समझ जाओ धरोहर, उस प्लेस के इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बात करें, उस प्लेस के कल्चर के बारे में बात करें, तो ऐसे टूरिस्ट को हम जियो टूरिज्म कहते हैं। जियो का मतलब ही होता है ऐसे टूरिस्ट जो किसी प्लेस के बारे में बात करें। इन तीनों को याद रखना, टॉप थ्री को याद रखना, इनसे क्वेश्चंस पूछे गए। थर्ड क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि इको टूरिस्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? क्या उन्हें फ्लैट चाहिए? नहीं। क्या उन्हें कार और बस चाहिए? नहीं। क्या उन्हें कल्चरल एक्सचेंज चाहिए? नहीं। उन्हें क्या चाहिए? उन्हें वाइल्ड लाइफ चाहिए। उन्हें एक ऐसा सराउंडिंग चाहिए जिसको कोई छुआ ना हो। उन्हें जंगलों में जाना पसंद है, उन्हें पहाड़ों पर जाना पसंद है जहां पर इंसान का जो इंटरफेरेंस है वो सबसे कम हो। तो गॉट इट? तो number A is the correct option. Third वाला भी समझ में आया। फोर्थ, फोर्थ क्या कह रहा है? फोर्थ कह रहा है कि देखो यहां पर क्या कहा गया है, यहां पर एक आशा मैथ्यू है, इनके बारे में बताना है, इनके बारे में बताना है कि ये कौन से टूरिस्ट हैं, और गुरदीप सिंह हैं जो यूके से हैं, इनके बारे में बताना है कि ये कौन से टूरिस्ट हैं। अब सबसे पहले देखो जो आशा मैथ्यू हैं वो एक एनआरआई हैं और ये जानवरों को प्यार करती हैं, जानवरों के वेलफेयर के बारे में बात करती हैं। तो हमने बताया था ना अभी, जो जानवरों और इंसानों के वेलफेयर के बारे में बात करें उसे हम इथिकल टूरिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? Ethical tourism. दूसरा, यहां देखो गुरदीप सिंह जो हैं वो एक किसी प्लेस के बारे में बात हो रहे हैं, तो ऐसा टूरिस्ट जिसमें प्लेस के बारे में बात हो उसे हम जियो टूरिज्म का नाम देते हैं। किस चीज का? जियो टूरिज्म का। तो देख लो इथिकल और जियो टूरिज्म किसमें है, बिल्कुल ऐसा। चलो बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। Got it. Now question number fourth भी हमारा हो गया। Question number fifth, fifth and fifth. Question number fifth कह रहा है कि जो जियो टूरिज्म वाले लोग होते हैं, जो किसी प्लेस के बारे में बात करते हैं, उनके लिए इन छह चीजों में से सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? क्या वो एडवेंचर स्पोर्ट्स को पसंद करते हैं? नहीं भाई, वो किसी प्लेस के एनवायरमेंट, वो किसी प्लेस के एनवायरमेंट के बारे में बात करेंगे, वो किसी प्लेस के हेरिटेज, कोई धरोहर है उस जगह पर, कोई पर्टिकुलर चीज है तो उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। दूसरा, प्रमोट्स लैंडस्केप, बिल्कुल सही, उस जगह का कैसा बनावट है, कैसा लैंडस्केप है, इसके बारे में बात करते हैं जियो टूरिज्म, तो दूसरा वाला तो होगा ही। तीसरा, लग्जरियस ट्रैवल, सुख सुविधा का ध्यान रखते हैं जियो टूरिज्म, नहीं, वहां पर केवल प्लेस के बारे में बात होती है। चौथा, इंक्लूड्स बीइंग एनवायरमेंटली रिस्पॉन्सिबल, क्या वो एनवायरमेंट के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं उस पर्टिकुलर प्लेस के? बिल्कुल होते हैं। ये देखो, उस प्लेस के एनवायरमेंट की जो बात करे उसे हम जियो टूरिज्म कहते हैं। तो टू और फोर हमारा करेक्ट होगा। टू और फोर किसमें है? C option is our correct option. छठवां क्या है? छठवां कह रहा है कि मार्केट प्रोफाइल जो इको टूरिस्ट की है, ठीक है, अगर हम जेंडर वाला मार्केट प्रोफाइल देखें इको टूरिस्ट की तो क्या कहता है। अब देखो जेंडर वाला देखो, देखो इको टूरिस्ट जेंडर के बेस पर कुछ बात हुई है क्या यहाँ पर? बिल्कुल बात हुई है। ये देखो यहाँ पर इको टूरिस्ट के बारे में बात हुई है कि इको टूरिस्ट की एज, जेंडर, एजुकेशन, हाउस वाइल्ड, ठीक है, पार्टी कॉम्पोजिशन, इन सब चार चीजों के बारे में बात हुई है। हमसे क्वेश्चन क्या पूछा था? हमसे क्वेश्चन इसने ये पूछा है, कौन सा क्वेश्चन था? सिक्स्थ वाला। क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि जो इको टूरिस्ट होते हैं उनके जेंडर के बारे में हमें क्या पता चलता है। तो पहले जेंडर वाला जो कॉलम है वो आराम से पढ़ लो, बहुत ही ध्यान से पढ़ लो कि इनके जेंडर के बारे में हमें पता चलता है कि जो इको टूरिस्ट होते हैं वो 50% फीमेल होते हैं और 50% मेल होते हैं, लेकिन उनके अंदर डिफरेंसेस होती है, मतलब जो मेल्स होते हैं वो हो सकता है अलग काम करें और जो फीमेल होते हैं वो अलग एक्टिविटी करें, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना कि जो इको टूरिस्ट होते हैं उनमें 50% फीमेल होते हैं, 50% मेल होते हैं, लेकिन इनका काम, इनकी जो एक्टिविटी होती है वो अलग-अलग होती है। Got it? चलो अब हम पढ़ते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन को। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? सिक्स्थ क्वेश्चन कह रहा है कि पहला ऑप्शन है कि female eco tourist were more than, नहीं ज्यादा नहीं है, दोनों 50-50% है, ठीक है। दूसरा, the activity preferences were varied, हाँ बिल्कुल सही है। यहां पर कहा जा रहा है कि जो मेल है और फीमेल है उनकी एक्टिविटी एक दूसरे से वेरी करती है, बिल्कुल सही, बी वाला करेक्ट होगा। देखते हैं सी वाला क्यों करेक्ट नहीं होगा। The choice of things to do on a trip were quite similar for both the genders, नहीं भाई देखो यहां पर कहा गया है सी वाले ऑप्शंस में कि जो मेल है फीमेल है इको टूरिस्ट वो दोनों एक ही काम करते हैं, नहीं वो दोनों वेरीड काम करते हैं, अलग-अलग काम करते हैं। ये कहां पर लिखा गया है? ये उसी वाले कॉलम पर लिखा गया था। ये देखो यहां पर लिखा है कि नहीं, देखो लिखा है कि नहीं कि although clear differences based on activity were found, मतलब इनके काम क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा सिक्स्थ वाले में? बी वाला, the activity preferences were varied in females and males. Now our seventh question आता है। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई जो मार्केट प्रोफाइल है किस चीज का, इको टूरिस्ट का, वो एजुकेशन के बारे में क्या कहती है। अभी तक हमने जेंडर के बारे में पढ़ा, अब देखते हैं कि एजुकेशन के बारे में ये जो इको टूरिस्ट की मार्केट प्रोफाइल है वो क्या कहती है। कह रहा है कि जितने भी इको टूरिस्ट होते हैं ना, वो ज्यादातर इको टूरिस्ट या तो ग्रेजुएट्स होते हैं या तो वो लोग होते हैं जिनका पैशन, ऐसे लोग जो जिन्होंने हाई लेवल ऑफ एजुकेशन लिया है, ऐसे लोगों से पैशन शिफ्ट हो गया है ऐसे लोगों में जिन्होंने लेस एजुकेशन लिया है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे ऑप्शंस को कि सेवेंथ क्वेश्चन में क्या-क्या ऑप्शन दिए हैं। Got it? चलो सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि एजुकेशन के बारे में हमें क्या पता चलता है। हमें पता चलता है पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि मेन स्ट्रीम जो मार्केट ट्रेंड्स है were popular with under graduates. नहीं भाई, ग्रेजुएट्स होते हैं, तो पहला तो गलत है। हमने क्या देखा, हमने देखा ना कि एजुकेशन कैसी होती है इनकी, बयासी परसेंट क्या होते हैं, ग्रेजुएट्स होते हैं। चलो बी, इको टूरिस्ट वही लोग होते हैं जिन्होंने केवल बेसिक पढ़ाई की है, नहीं वो ग्रेजुएट्स होते हैं भाई। बेसिक पढ़ाई मतलब जिन्होंने चार पांच टेंथ ट्वेल्थ किया हो, ठीक है। सी, मेन स्ट्रीम मार्केट्स पॉपुलर इसलिए है क्योंकि जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है फॉर ऑल एजुकेटेड टूरिस्ट, केवल एजुकेटेड के लिए है, कम पढ़े लिखों के लिए इको टूरिस्ट नहीं है, गलत। तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, डी, इको टूरिज्म केवल small group of highly educated people तक नहीं है, अब वो शिफ्ट हो रहा है कहां तक, जो लेस एजुकेटेड पीपल हैं वो भी अब इको टूरिस्ट बन रहे हैं। गॉट इट? तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। Okay, now we will move to question number eight. Question number eight हमसे पूछ रहा है कि ऐसे कितने परसेंटेज ऑफ इको टूरिस्ट हैं जो अकेले कहीं पर ट्रैवल करना प्रीफर नहीं करते हैं। चलो देखते हैं कि कितने परसेंटेज ऑफ इको टूरिस्ट हैं ऐसे। यहां पर साफ-साफ लिखा गया है कि साठ परसेंट इको टूरिस्ट ऐसे हैं जो कपल्स के साथ जाते हैं, फिफ्टीन परसेंट इको टूरिस्ट ऐसे हैं जो फैमिलीज के साथ जाते हैं और थर्टीन परसेंट ऐसे हैं जो अलोन जाते हैं। तो कितने लोग अकेले नहीं जाते? साठ प्लस पंद्रह कितने हो गए? पचहत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जो अकेले कहीं पर ट्रैवल करना पसंद नहीं करते हैं। तो seventy five percent is our correct answer. Got it? हमारा बी वाला ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा। नाउ नाइन्थ क्वेश्चन क्या आता है? नाइन्थ क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक सर्वे के अकॉर्डिंग ज्यादातर लोगों को मोटिवेशन किस चीज से मिलती है? ड्राइविंग फोर्सेस का मतलब क्या है? मोटिवेशन किस चीज से इको टूरिस्ट को मिलती है नए नए ट्रिप्स पर जाने की। मतलब जैसे हम कोई नया काम करते हैं तो हमको, हमें इसके लिए मोटिवेशन की जरूरत पड़ेगी। सेम ऐसे ही जो इको टूरिस्ट होते हैं ना, वो नए ट्रिप पर क्या सोच कर जाते हैं कि नए ट्रिप पर उन्हें क्या मिलेगा। चलो यहां पर देखते हैं कि मोटिवेशन क्या है, उनको किस लिए इको टूरिस्ट घूमना पसंद करते हैं। दो, दो रीजन है। क्या रीजन है? पहला, एंजॉय सीनरी नेचर। सबसे पहले तो वो इसलिए ट्रैवल करते हैं क्योंकि वो नए नए जगह, सीनरीज और नेचर को एंजॉय करना चाहते हैं, या तो वो नई जगहों पर घूमना चाहते हैं, नए एक्सपीरियंसेस को लेना चाहते हैं, इसलिए वो नए ट्रिप्स पर जाते हैं। चलो देखो, नई जगह या नई एक्सपीरियंस के बारे में ऑप्शन में बात हुआ है क्या? बिल्कुल सही, हमारा जो डी वाला ऑप्शन है, the opportunity to travel new places, यही कारण है, यही वो मोटिवेशन है जिससे इको टूरिस्ट नए नए ट्रिप्स पर जाते हैं। समझ में आया नाइन्थ वाला क्वेश्चन? अब हम चलते हैं अपने टेंथ और इलेवेंथ क्वेश्चन को हम छोड़ देंगे क्योंकि बहुत इजी है, क्योंकि देखो आपको पता है ट्वेल्व क्वेश्चन में से आपको करने केवल टेन ही है, तो नौ ऑलरेडी हम कर चुके हैं और दसवां क्वेश्चन हम करेंगे ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा है कि कौन से इको टूरिस्ट एक्सपीरियंस्ड नहीं होते हैं। तो मैं आपको बता दूं एक्सपीरियंस्ड कौन होता है, कॉमन सेंस की बात है, जो कम से कम एक बार कुछ किया हो जो कम से कम एक बार कहीं पर ट्रैवल किया हो उसे हम एक्सपीरियंस्ड कहते हैं, जो एक बार भी कहीं पर ना गया हो उसे हम इज नॉट एक्सपीरियंस्ड कहते हैं। समझ गए? चलो देखो ऑप्शन में देखो, कोई ऐसा पता चल रहा है कि जो अभी कभी ना गया हो, the person who has travelled, मतलब ये ट्रेवल कर चुका है, मतलब ये नहीं होगा ऑप्शन, ठीक है। The person who is regular eco tourism, ये भी रेगुलर करता है, मतलब ये भी नहीं होगा। The person who is not regularly travelling, not regular कभी कभी जाता है, तो ये भी नहीं होगा। ये देखो बी वाला ऑप्शन, एक ऐसा इंसान जिसे अभी भी एक बार टूर पर जाना है उसी को हम कहेंगे कि ये बंदा एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि ये एक बार भी कहीं पर टूर पे नहीं गया है। गॉट इट? ट्वेल्थ वाला समझ में आया कि नहीं? कॉमन सेंस पर था इसलिए मैंने करवा दिया ये। नाउ नाउ एंड नाउ हमारा आता है लिटरेचर। भाई लिटरेचर से क्वेश्चन नंबर थ्री में ना प्रोज से, हमारे चैप्टर्स के प्रोज से दो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो, ठीक है। अब दो में से आपको करने केवल एक है, जैसे एक ये है और इसके नीचे भी एक है, आप इन दोनों में से कोई एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन कर लो। देखो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन को करने का केवल एक ही सिंपल तरीका होता है यार, कि आपको पूरे चैप्टर में हुआ क्या था वो आना चाहिए, ठीक है। तो आई होप कि आपने ये वल्ली वाला चैप्टर तो पढ़ा ही होगा, आसानी से कर ले जाओगे। हम करते हैं भाई क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर हमें पोएम से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, पोएट्री से हमें एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। दो हैं, आपको करने केवल एक है। चलो मैं ये वाला करता हूं, ये a tiger in the zoo आपने चैप्टर पढ़ा होगा, थर्ड पोएम है I think a tiger in the zoo, इसी से ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। चलो देखते हैं, पढ़ते हैं कि जो टाइगर है वो लॉक्ड है ईंट मिट्टी और सीमेंट के घर में, उसकी जो ताकत है वो बेड़ियों के पीछे है, और इसी के लिए ये जो टाइगर है वो क्या करता है, वो अपने केज के जितने कदम वो चलता है, चल सकता है, केवल उतने ही कदम वो चल रहा है, और जो लोग उसे देखने आए हैं जू में उसे वो इग्नोर कर रहा है, ठीक है। ये जो टाइगर है ये अपनी आखिरी आवाज रात में सुनता है, जब पेट्रोलिंग कार्स सारे जानवरों का चेकअप करने के लिए आती हैं, तब आखिरी बार रात में ये जो टाइगर है ये पेट्रोलिंग कार्स की आवाज सुनता है, ठीक है। और उसके बाद वो पूरी रात अपनी चमकदार आंखों से चमकदार तारों को देखता रहता है और ये सोचता है कि काश ये भी आजाद होता। तो चलो क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन पूछा गया है कि the fact the tiger is stalking the length of his cage tells us. अब ये जो सच्चाई है कि जो टाइगर है वो अपने केज का जितना भी लंबाई है उसके केज का केवल उतना ही वो चल रहा है, इससे हमें क्या पता चलता है कि क्या जो ये टाइगर है वो रेस्टलेस है, क्या ये टाइगर बाहर जाना चाहता है? बिल्कुल ए वाला हमारा करेक्ट होगा। रेकलेस, क्या टाइगर लापरवाह है? नहीं। क्या टाइगर शांत है? नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? रेस्टलेस। समझ में आया हमारा पहला वाला ऑप्शन। चलो दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपको राइमिंग स्कीम बतानी है इन स्टैंजास की। अब आपको अगर राइमिंग स्कीम नहीं निकालने आता तो मैं आपको बहुत सिंपल तरीका बता देता हूं यार, जितनी भी स्टैंजास की राइमिंग स्कीम निकालने को कही गई हो उन सबके सामने लिख दो ए बी सी डी।
ए बी सी डी। अब राइमिंग स्कीम निकालनी है तो देखो कौन से वर्ड्स एक दूसरे के सिमिलर हैं, कौन से वर्ड राइमिंग है। जैसे देखो सेल केज राइमिंग है क्या? नहीं। बार्स विजिटर्स राइमिंग है क्या? नहीं है। नाइट और आइस क्या राइमिंग है क्या? नहीं। कार्स और स्टार्स राइमिंग है क्या? बिल्कुल है। तो जो कार्स को हमने नाम दिया है बी, बस वही स्टार्स को भी हम नाम दे देंगे बी। तो राइमिंग स्कीम क्या हो गया? पहले स्टेंजा का हो गया ए बी सी डी, क्योंकि इसमें एक भी राइमिंग वर्ड्स नहीं है, और दूसरे का क्या हो गया ए बी और फिर सी फिर बी, क्योंकि इसमें एक राइमिंग वर्ड है। तो राइमिंग वर्ड क्या हो गया, समझ रहे हो ना? राइमिंग स्कीम कैसे निकालोगे आप, बहुत आसान है, मैंने बता दिया, इसलिए इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, ए बी सी डी फिर A B C B. Third question हमारा क्या कहता है? थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि these stanzas bring out the contrast between. अब देखो ये जो जो स्टैंजास यूज हुआ है टाइगर के लिए कि जो टाइगर है वो अपने केज में इधर उधर जा रहा है, विजिटर्स को इग्नोर कर रहा है, इस स्टैंजास में किस चीज की बात हुई है? क्या पिंजड़े और शहर के बारे में बात हुई है? क्या टाइगर शहर में जाना चाहता है? नहीं। टाइगर के ताकत और कमजोरी के बारे में बात हो रही है? नहीं। क्या टाइगर के फ्रीडम और कैप्टिविटी के बारे में बात हो रही है? फ्रीडम मतलब टाइगर आजाद होना चाहता है और वो अभी कैप्चर है, बिल्कुल सही। सी वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा कि यहां पर दो चीजों के बारे में बताया गया है कि अगर टाइगर आजाद रहता तो वो कैसा रहता, और जो टाइगर है वो जब पिंजड़े के अंदर है तो वो कैसा है। आपके टीचर ने आपको एक्सप्लेन करते हुए पोएम के बारे में बताया होगा। नाउ आवर फोर्थ क्वेश्चन क्या है? फोर्थ क्वेश्चन कहता है कि what is the caged tiger not likely to say to the visitors. यहां पर देखो चार सेंटेंसेस दिए हैं। अब आपको इन चारों सेंटेंसेस में से अगर ये टाइगर पिंजड़े के अंदर से बोल पाता तो ये इन चारों सेंटेंसेस में से कौन सा सेंटेंस नहीं बोलता, उसी को टिक करना है। जैसे देखो अगर टाइगर बोल पाता तो वो बोलता कि भाई मुझे मत घूरो, ठीक है, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। अगर टाइगर बोल पाता तो वो ये भी कहता कि मुझे आजाद कर दो, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। अगर टाइगर बोल पाता तो वो ये भी कहता विजिटर्स से कि तुम लोग यहां से जाओ, कहता कि नहीं कहता? बिल्कुल, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। ज्वाइन मी, टाइगर ये तो कहता नहीं कि भाई मेरे साथ पिंजरे में आ जाओ, तो इसलिए सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। गॉट इट। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है? फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि द टाइगर्स ब्रिलियंट आईज, जो टाइगर की चमकदार आंखें हैं वो किस चीज का इंतजार कर रही हैं? वो इस चीज का इंतजार कर रही हैं कि कभी-कभी वो हो सकता है आजाद हो जाए। जैसे देखो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि होप्स टू बी फ्री, बिल्कुल सही, ए वाला ऑप्शन ही सही है कि जो टाइगर की चमकदार आंखें हैं वो स्टार्स को क्यों देखती हैं, क्योंकि इसका एक उम्मीद है कि शायद कभी ये आजाद हो जाए। तो first option is our correct option. तीनों ऑप्शन नीचे देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि तीनों गलत हैं, ठीक है। तो हमने फर्स्ट पैराग्राफ कर ही लिया है, आपको ये पोएट्री कर ली है हमने, दूसरा वाला करने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों में से केवल एक ही करना था। अब आता है भाई हमारा ग्रामर पोर्शन जो कि मेन है।
अब देखो यहाँ पर आपके साथ चार ऑप्शंस हैं, कौन सा करेक्ट ऑप्शन 1, 2 और 3 में भरा जाएगा यही आपको फिलअप करना है। सबसे पहले मैं बता दूं, जब भी फिलअप वाले क्वेश्चंस आए ना, सबसे पहले ये देखो कि कौन सा टेंस है। जैसे देखो इज का यूज हुआ है, मतलब ये प्रेजेंट टेंस है। जितने भी वर्ब्स यूज होंगे वो सभी प्रेजेंट टेंस के यूज होंगे, ठीक है। चलो पढ़ते हैं द वंगला डैश फेस्टिवल। जो वंगला फेस्टिवल है वो क्या है, क्या वो इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है? जैसे देखो वंगला सिंगुलर है, ठीक है, तो जब भाई सिंगुलर है ये, तो सिंगुलर के साथ आर का तो यूज होता नहीं, तो ये तो बिल्कुल कट जाएगा। अब देखो ये प्रेजेंट में है तो वॉज का भी यूज नहीं होगा, तो ये भी कट जाएगा। बचा इज इंपॉर्टेंट भरा जाएगा कि इज एन इंपॉर्टेंट। अब तुम बताओ इंपॉर्टेंट के सामने एन लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? क्यों? क्योंकि आई हमारा वॉवेल साउंड है और वॉवेल साउंड के पहले हम क्या लगाते हैं भाई साहब, एन लगाते हैं, इसलिए डी वाला ऑप्शन हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। Got it. चलो अपने दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है, देखो थोड़े से कॉमन सेंस की जरूरत है कि it is a post harvest festival, the Wangala is an important festival for the Garo in Meghalaya, Assam and Nagaland, ठीक है। It is a post harvest festival, post harvest festival celebrated word का यूज होना चाहिए। सेलिब्रेटेड, देखो सेलिब्रेटेड कहां कहां यूज हुआ है, बिल्कुल सही, देखो सेलिब्रेटेड यहां पर यूज हुआ है, यहां पर यूज हुआ है। अब हम जानते हैं कि टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, ना कि आईएनजी फॉर्म। तो बी वाला हमारा क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा, celebrated to mark the end of the agricultural year. It is popularly known as the 100 Drums Festival. During the signature dance, the leading warrior dash with synchronized dance. अब देखो यहाँ पर क्या होगा, प्रेजेंट है, प्रेजेंट के वर्ब्स का ही यूज होगा। देखो इन चारों में से थर्ड वाले में से कौन सा प्रेजेंट का वर्ब है, ये भी प्रेजेंट है, ये भी प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट नहीं है और ये भी प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि वॉज पास्ट का हेल्पिंग वर्ब है और हैड भी हमारा पास्ट का हेल्पिंग वर्ब है, तो ये दोनों तो बिल्कुल नहीं होगा। आप चूज करो लीड्स द यंगस्टर होगा कि इज लीड द यंगस्टर। अब सबसे अच्छी बात तो ये है भाई कि इज के साथ आईएनजी का यूज होता है, पता है आपको, यहां पर नहीं हुआ है तो इसलिए ये नहीं होगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, A is our correct option. समझ में आया? जो फर्स्ट क्वेश्चन था ग्रामर का 3 नंबर का, वो हमने बड़ी आसानी से कर लिया, थोड़ी सी कॉमन सेंस से बस, ठीक है। बस हमें ये देखना है कि क्या ये सेंटेंस प्रेजेंट में है नहीं है। जैसे देखो हमने ये देख लिया प्रेजेंट में है तो हमने केवल प्रेजेंट वर्ब्स का यूज किया, ये वॉज वॉज की तरफ तो हमने देखा ही नहीं, ठीक है। चलो okay, now we will do our next question, question number 6। ये क्वेश्चन हमारा नरेशन से है, मतलब डायरेक्ट से आपको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना आना चाहिए अगर आपको क्वेश्चन नंबर 6 को प्रॉपरली करना है तो। अब भाई डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बदलने नहीं आता तो आप मेरी ट्रिक का यूज करो जो मैंने इस क्वेश्चन को करने के पहले बताया है, बहुत इजीली कर ले जाओगे जितने भी नरेशन वाले क्वेश्चन आते हैं। अब आपके बोर्ड एग्जाम में ये 3 नंबर का तो आएगा ही आएगा, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आप नरेशन वाले क्वेश्चन को देखते ही पहले ये देखो कि किन दो लोगों के बारे में बातें हो रही हैं। जैसे देखो वेणु और सुपंडी, यही दोनों बातें कर रहे हैं। वेणु कौन है? सुपंडी का चाचा है। जैसे देखो ये दिख रहा है ना, ये चाचा जैसे दिख रहे हैं, इनका नाम है वेणु। अब ये जो पतला है सुखंडी सा, इसका नाम है सुपंडी। Got it? चलो देखो पहले कि वेणु और सुपंडी के बारे में क्या बात हुई है। वेणु ने सुपंडी से कहा, मतलब चाचा ने भतीजे से पूछा कि what are you doing standing all alone here, तुम यहाँ खेत में खड़े होकर क्या कर रहे हो? तो भतीजे ने कहा कि चाचा मैं नोबेल प्राइज जीतने की कोशिश कर रहा हूं। फिर चाचा ने कहा कि तुम खेत में खड़े होकर नोबेल प्राइज कैसे जीत जाओगे? फिर सुपंडी जो भतीजा है उसने कहा क्योंकि मैंने ऐसा सुना है कि जो लोगों ने नोबेल प्राइज जीता है ना वो सभी किसी ना किसी फील्ड से थे, इसीलिए मैं भी फील्ड में खड़ा हूं और मुझे भी भाई नोबेल प्राइज चाहिए ही चाहिए। अब इस बात को यहां पर इन्होंने इनडायरेक्ट स्पीच में लिख दिया है और आपके लिए छोड़े हैं कुछ ब्लैंक्स। इन ब्लैंक्स में आपको नीचे दिए गए जो ऑप्शंस हैं वो भरने हैं, करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए क्या करो, पहले देखो पहली वाली लाइन में क्या किया गया है। पहली वाली लाइन में वेणु ने सुपंडी से कुछ क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। क्वेश्चन पूछने को हम क्या कहते हैं इनडायरेक्ट स्पीच में? आस्क्ड, ठीक है। तो भाई पहले वाले में कुछ आस्क तरीके का भराएगा, आस्क्ड वाला। जैसे देखो भाई ऑप्शन है क्या, फर्स्ट वाले में ऑप्शन है आस्क्ड वाला, बिल्कुल है। तो हमारे फर्स्ट का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? सी वाला, जिसमें लिखा है कि asked him what he was doing. Got it. चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब जब देखो, अब जब चाचा ने भतीजे से कुछ पूछा तो भतीजे ने बताया ना कि चाचा मैं नोबेल प्राइज जीतने की कोशिश कर रहा हूं, तो भतीजे ने क्या किया है, रिप्लाई किया है। तो भाई दूसरे वाले ऑप्शन में कुछ रिप्लाइड तरीके का भरा जाएगा। क्या भरा जाएगा? रिप्लाइड। क्यों? क्योंकि भाई भतीजे ने चाचा को रिप्लाई किया है। जैसे देखो रिप्लाई वाला है क्या कुछ? यस बिल्कुल है। तो डी वाला हमारा क्या होगा? रिप्लाइड होगा। समझ में आया कि नहीं आया? अब जैसे देखो हमारा जो थर्ड ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि जब चाचा कंफ्यूज हो गए कि मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है सुपंडी कि तुम खेत में खड़े रहकर कैसे जीत जाओगे नोबेल प्राइज, तो सुपंडी अपने चाचा को बताता है कि ही, यहां पर लिखा है ना, सुपंडी ने कहा है कि मैंने सुना है कि लोग नोबेल प्राइज जीतते हैं अलग-अलग फील्ड्स में खड़े होकर। तो इससे अगर आप इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करोगे तो I have heard change हो जाएगा, हैव चेंज हो जाएगा किसमें? हैड में, ठीक है। तो देखो कहीं ऑप्शन में हैड है क्या? हैज है इसमें, तो ये तो होगा नहीं, वॉज है तो ये भी नहीं होगा, हैड हमारा है सी वाले ऑप्शन में, इसलिए हमारा सी होगा करेक्ट ऑप्शन। ये था हमारा ट्रिक, ठीक है। और अगर आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बदलना आता है तब तो भाई देखते ही कर ले जाओगे आप। चलो now our last question of this part A. Last question क्या है आपको इसमें यहां पर छह क्वेश्चंस पूछे गए हैं और छह क्वेश्चंस ग्रामर के सभी टॉपिक्स से हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से, टेंसेस से, डिटरमिनर से, सभी से हैं। आपको केवल चार क्वेश्चंस यहां पर करने हैं। चलो देखो क्या है पहला question, you dash consult the thesaurus if you need groups of synonyms for those words. आपको क्या करना है, आपको थेजर्स, थेजर का मतलब होता है डिक्शनरी, ठीक है, आपको डिक्शनरी से कंसल्ट करने की जरूरत है।
ठीक है, जरूरत है अगर if you need groups of synonyms, अगर आपको सिनोनिम के ग्रुप्स चाहिए ना तो आपको थेजर्स मतलब डिक्शनरी से कंसल्ट करने की जरूरत है, और जरूरत के लिए हम क्या यूज करते हैं, नीड का यूज करते हैं। तो नीड टू हमारा मोडाल्स चैप्टर से ये वाला क्वेश्चन था कि नीड का यूज कहां होता है, जहां पर किसी चीज की जरूरत हो। तो बी वाला हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि एवरीबडी डैश, अब आपको यहां पर भरना है हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, और ये है हमारा सब्जेक्ट। ये क्वेश्चन कहां से है भैया, आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड, जिसमें हम सब्जेक्ट वर्ब और एग्रीमेंट कराते हैं। Got it. अब अब देखो आपको पता है कि एवरीबडी हमारा एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमेशा सिंगुलर वर्ब्स को लेगा। किस वर्ब को लेगा, सिंगुलर, चाहे एवरीबडी हो गया, चाहे ईच हो गया हमारा, चाहे आइदर हो गया, ये सब ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं ना जो हमेशा सिंगुलर वर्ब को लेते हैं। ये रूल है इस चैप्टर का, ठीक है। तो देखो भाई एवरीबडी के साथ कौन सा सिंगुलर यूज होगा, आर तो प्लूरल है, ये होगा नहीं, वर्ब भी प्लूरल है, ये होगा नहीं। अब देखो हैज और इज में से क्या होगा, everybody has keen to participate या everybody is keen to participate, simple है, इज होगा, ठीक है, क्योंकि पढ़ने में अच्छा लग रहा है। चलो थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, कहता है कि the good news is that dash volunteers dropped out this month than the last two. इसने कहा कि सबसे अच्छी न्यूज ये है कि जो वॉलंटियर्स है ना पिछले महीने से इस बार कुछ कम ड्रॉप हुए हैं, ठीक है। तो कंपेयर किया जा रहा है, पिछले लास्ट दो महीनों का इस महीने से कंपेयर किया जा रहा है, इसलिए हम यहां पर कौन सी डिग्री भरेंगे, कंपैरेटिव डिग्री। कंपैरेटिव डिग्री का यूज हम करेंगे। अब देखो कौन सी कंपैरेटिव डिग्री है, अ लिटिल कंपैरेटिव है नहीं, फ्यू कंपैरेटिव है नहीं, लेस भी नहीं है, फ्यूअर, जिस वर्ड के लास्ट में ई आर लग जाए ना, केवल वही वर्ड कंपैरेटिव डिग्री कहलाता है। यहाँ पे देखो कंपैरिजन हो रहा है ना कि जो वॉलंटियर्स की संख्या है वो पिछले दो महीने से इस महीने कम घटी है, ठीक है। तो कंपेयर किया जा रहा है और कंपैरिजन के लिए हम हमेशा कंपैरेटिव डिग्री का यूज करते हैं ना। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, कह रहा है कि it was dash historic day for the organisation when dash honour was bestowed upon its employees. अब देखो यहां पर आपको ए या एन भरना है, तो ऑनर के साथ तो एन हो जाएगा, क्या हिस्टोरिक के साथ आप ए भरोगे? बिल्कुल भरोगे। जैसे देखो यहां पर क्या है, यहां पर कहा गया है कि it was a historic day, ये एक हिस्टोरिक दिन था ऑर्गेनाइजेशन के लिए जब हमें ऑनर किया गया। एच क्या है, एच है हमारा वॉवेल साउंड, और वॉवेल साउंड के पहले हम क्या यूज करते हैं, एन का यूज करते हैं। So this is all about the part A. आपको बाकी दोनों क्वेश्चंस बचे हुए नहीं करने हैं, फिफ्थ और सिक्स्थ, क्योंकि आपको चार ही करने थे। यहां से स्टार्ट होता है हमारा सेक्शन बी। आई होप आपको यार सेक्शन ए करने में बड़ा मजा आया होगा। सेक्शन बी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे, तब तक बनी रहिए हमारे चैनल के साथ और चैनल की और भी वीडियोस देखिए जो क्लास टेंथ के लिए अपलोड है ऑलरेडी। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर सभी पास्ट ईयर क्वेश्चन, सभी ग्रामर के टॉपिक सब अपलोडेड हैं। जाइए देखिए, मजे करिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।